चलिए स्टूडेंट्स हम लोग क्वेश्चन नंबर तीन को सॉल्व करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर तीन में क्या कहा जा रहा है, क्वेश्चन पढ़िए स्टूडेंट्स आप लोग। कह रहा है समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी का विकर्ण ए सी कोण ए को समद्विभाजित करता है। यहाँ पर ये जो विकर्ण ए सी है, देखिए ये जो विकर्ण आप ए सी देख रहे हो, ए सी कोण ए को क्या कर रहा है, समद्विभाजित कर रहा है। ए वाला एंगल, ए वाला एंगल दोनों क्या है, बराबर है। बराबर क्यों? क्योंकि ए सी समद्विभाजित कर रहा है। तो लिख लीजिए इसको, दिया है क्या, देखिए स्टूडेंट्स इसको हम लोग वन मान ले रहे हैं, इसको टू मान ले रहे हैं। तो यहाँ से जो हमारा एंगल वन है एंगल टू के बराबर हो जाएगा। तो लिख लीजिए एंगल वन बराबर हो जाएगा एंगल टू के। क्यों बराबर होगा? क्योंकि ये जो एसी है इस कोण ए को क्या कर रहा है, समद्विभाजित कर रहा है। एसी कोण ए को समद्विभाजित कर रहा है। तो यहां से हमारे पास क्या आ गया, जो एंगल वन है वो एंगल टू के बराबर हो जाएगा। चलिए अब आगे पढ़िए, दर्शाइए कि यह कोण सी को भी समद्विभाजित करता है। हमें दिखाना है कि ये जो एसी है कोण सी को भी क्या कर रहा है, समद्विभाजित कर रहा है। तो स्टूडेंट्स इसको हम तीन मान लेते हैं और इसको चार मान लेते हैं। हमें क्या दिखाना है, अगर हम दिखा दें एंगल थ्री बराबर है हमारा एंगल फोर के, क्या दिखा दें, अगर दिखा दें ए वाला कोण इस वाले कोण के बराबर है तो ए हमारा सिद्ध हो जाएगा कि जो एसी है सी को क्या कर रहा है, समद्विभाजित कर रहा। तो इसको हमने तीन और इसको चार ले लिया। चलिए अब आप देखिए ए जो हमारा एंगल वन है बराबर हो जाएगा एंगल फोर के, तो लिखिए एंगल वन बराबर हो जाएगा एंगल फोर के। हम फर्स्ट नंबर को लेकर के चल रहे हैं, फर्स्ट नंबर को सॉल्व करने वाले हैं यहाँ पे पहले। तो एंगल वन बराबर हो जाएगा एंगल फोर को, देखिए ए वाला एंगल बराबर हो जाएगा इसके, क्यों बराबर होगा, क्योंकि एकांतर कोण है। तो चलिए स्टूडेंट्स आप लोग नेक्स्ट देखिए, एंगल वन बराबर हो गया एंगल फोर के, और यहां से देखिए ये जो एंगल टू है वो बराबर किसके हो जाएगा, एंगल थ्री के। एंगल टू बराबर हो जाएगा एंगल थ्री के, और ए भी क्या है, ए भी एकांतर कोण है।
अब हमें दिखाना क्या है, angle three is equal to angle four अगर हम दिखा दें तो हमारा ये सिद्ध हो जाएगा कि सी को जो ए सी है दो बराबर भागों में समद्विभाजित कर रहा है। तो यहाँ से देखिए, इसको आप समीकरण वन मान लीजिए, इसको टू ले लीजिए और इसको आप थ्री ले लीजिए। वन टू थ्री से देखिए क्या हो जाएगा, समीकरण वन टू तथा थ्री से क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, आप लोग देखिए। चलिए जो हमारा यहाँ पे देखिए angle one is equal to angle four है, angle one is equal to angle four है, और इस एंगल वन के स्थान पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, एंगल टू, समीकरण एक से ना, तो एंगल वन के स्थान पे आप एंगल टू रख दीजिए, तो हमारा angle two is equal to four हो गया। अब यहाँ पे देखिए ये जो हमारा एंगल टू है वो इक्वल टू है एंगल थ्री के, तो समीकरण तीन से देखिए क्या हो जाएगा, एंगल टू के स्थान पे हम लोग एंगल थ्री रख देंगे, तो यहाँ से देखिए angle three is equal to angle four आ गया। तो इससे क्या सिद्ध हो रहा है, जो एसी है कोण सी को दो बराबर भागों में क्या कर रहा है, समद्विभाजित कर रहा है या फिर दो बराबर भागों में बांट रहा है। इससे यह सिद्ध होता है कि होता है कि एसी कोण सी को सी को समद्विभाजित करता है, समद्विभाजित करता है। समद्विभाजित करने का मतलब होता है दो बराबर भागों में काटना, समद्विभाजित करता है। तो स्टूडेंट्स इसका जो फर्स्ट पार्ट था उसको हमने सॉल्व किया। चलिए अब हम लोग इसके सेकंड पार्ट को सॉल्व करते हैं, देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या हो जाएगा। चलिए इतना इरेज कर दें हम लोग। अब आप लोग ध्यान से देखिए, सेकंड पार्ट में हमें क्या दिखाना है, ए बी सी डी एक समचतुर्भुज है। ए बी सी डी क्या है, ए बी सी डी एक समचतुर्भुज है। स्टूडेंट्स समचतुर्भुज दिखाने के लिए अगर हम दिखा दें इसकी जो आसन्न भुजा है, आसन्न भुजा का मतलब ए भुजा, इस भुजा के बराबर दिखा दें तो ये हमारा सिद्ध हो जाएगा कि ए बी सी डी क्या है, एक समचतुर्भुज है। तो चलिए हम लोग इसको भी सॉल्व करते हैं। अब देखिए जो हमारा एंगल है, अब आप लोग यहां से देखिए देखिए हमारा जो एंगल है, angle 3 equal to angle 4 है, angle 3 is equal to angle 4 है, तो ए वाला एंगल बराबर इस वाले एंगल के, आप लोग यहां से समझ लीजिए, एंगल 1 बराबर है हमारा एंगल 2 के, एंगल 1 बराबर है एंगल 2 के, और इस एंगल 2 के स्थान पर हम लोग क्या लिख सकते हैं, एंगल 3। तो लिख दीजिए एंगल 1 बराबर हो जाएगा एंगल 3 के, और इसको हमने किस बेसिस पे लिखा, ये हमारा क्या है, समीकरण 1 है, समीकरण 1 तथा 3 से लिखिए, समीकरण 1 तथा 3 से क्या है, 3 से हमारा angle 1 is equal to angle 2 है, समीकरण 1 है, और समीकरण 3 से क्या हो जाएगा, एंगल 2 के स्थान पर हम लोग एंगल 3 रख देंगे, तो स-, हमारा जो एंगल 1 है वो इज इक्वल टू हो गया एंगल 3 के, यानी कि ए वाला जो कोण है वो बराबर हो गया है इस वाले कोण के। स्टूडेंट्स आप लोग चीज़ों को समझिए, क्योंकि समझेंगे तभी क्वेश्चंस आप कर पाएंगे। तो यहाँ से हमारे पास जो एंगल 1 है वो बराबर हो गया एंगल 3 के, तो हम लोग लिख सकते हैं जो हमारा ए डी है बराबर किसके, सी डी के। लिखिए ए डी बराबर सी डी। क्यों हमने बराबर लिखा है, क्योंकि हम जानते हैं कि जो बराबर कोण होते हैं, बराबर कोणों के सामने की भुजाएं क्या होती हैं, बराबर होती हैं। तो ए वाला जो एंगल है वो बराबर है इस एंगल के, तो इसके सामने की जो भुजा है और इसके सामने की जो भुजा है, दोनों भुजाएं क्या होंगी, बराबर हो जाएंगी। इसलिए हमने लिखा जो हमारा ए डी है वो बराबर किसके हो जाएगा, सी डी के। तो लिख दीजिए बराबर भुजाओं के सामने के जो कोण होते हैं, बराबर कोणों के सामने की भुजाएं, बराबर कोणों के सामने की भुजाएं बराबर होती हैं। अगर हमारी भुजाएं बराबर हैं तो उनके सामने के कोण भी बराबर होते हैं, बराबर कोणों के सामने की भुजाएं बराबर होती हैं। तो स्टूडेंट देखिए इस तरीके से हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया। लिखिए अतः ए बी सी डी एक सम चतुर्भुज है, एक सम, एक सम चतुर्भुज है। तो my dear students, इस तरीके से हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व किया। चलिए गाइज आप लोग पढ़ते रहिए, कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए आप लोग पढ़ते रहिए। Thank you.